अभी अभी रोतास के सासाराम से बड़ी खबर सामने आ रही है जहां एक व्यक्टी को गोली मार कर घायल कर दिया गया है मामला गुरक्षनी के लाल गंज का है जहां पचास वर्षिय शिवकुमार नामक व्यक्ती को अपराधियों ने गोली मार दी बताया जा रहा है कि शिवकुमार पैसे लेकर अपने घर से एर इन गैस एजनसी के तरफ पैदल ही जा रहे थे इसी दारान अपराधियों ने लूट की मनशा से उनके साथ छिंजपट का प्रयास किया और विरोध करने पर उन्हें गोली मार दे प्राधमी कुपचार के लिए शिवकुमार को स्टेशोडी दाम हस्पिटल ले जाया गया जहां से उन्हें जमुहार नराण मेडिकल कॉलेज और अस्पितल के लिए रिफर कर दिया गया वहां मेन हेड वही थे तरह के पहिसाविसाब ननीम दिन करते थे बैंकूंग जाते होंगे अभी स्थिती कैसी बताई जाए अभी स्थिती देखिए गोली निकल गया है गोली निकलने के बाद डोक्तर लोग कंफर्म उन्हें कुछ कहा है दो तिन अपरेशन हुआ है पेट वगरा फाड़ा गया है बलड वगरा जमा है सुने माया है यह सब बात है ए घंटा के अंदर स भी बस देखिए बात है जागए जागँ